नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का विरोध करने पर छह लोगों को जिला प्रशासन का नोटिस। Jharkhand में पिछले कई वर्षों से स्थानीय नीति का मुद्दा चर्चा का विषय बना हुआ था। कई सरकारें आई और गई, मगर इस नीति पर कोई भी फैसला नहीं आया था। अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की कैबिनेट ने 14 सितंबर को मंत्रिमंडल की बैठक में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का प्रस्ताव पास कर दिया है। इसी दौरान उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का विरोध करने पर छह लोगों को रांची जिला प्रशासन ने नोटिस भेजा है। जिन लोगों को नोटिस भेजा गया है उसमें प्रदीप तिवारी, कैलाश यादव, रंजन कुमार, नवनीत कुमार, बिट्टू मिश्रा और राम कुमार यादव शामिल हैं। ये सभी धुरवा थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। रांची जिला प्रशासन द्वारा भेजे गए नोटिस में कहा गया है कि मुझे प्रतीत कराया गया है कि यह संभव है कि आप परिशांति भंग करेंगे या ऐसा कार्य करेंगे जिससे संभावना है कि शांति भंग होगी, इसलिए आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप स्वयं अथवा अपने अधिवक्ता के द्वारा उन्नीस सितंबर को कोर्ट में साढ़े दस बजे इस बात का कारण दर्शाने के लिए उपस्थित हों कि आपसे यह अपेक्षा क्यों न की जाए। एक वर्ष की अवधि के लिए शांति कायम रखने के लिए पचास हजार रुपये का बंध पत्र और उसी राशि का दो प्रतिभूतियों के साथ प्रस्तुत करने का आदेश दिया जाए। Jharkhand के 15 लाख का इनामी माओवादी मुंबई में गिरफ्तार। Jharkhand में वांछित माओवादी 15 लाख रुपए का इनामी मुंबई के पालघर जिले में नाला सोपारा की एक चाल में छिपकर रह रहा था। मुंबई की एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने रविवार को तड़के छापा मारकर उसे गिरफ्तार कर लिया है। नाला सोपारा के रामनगर की धनवी चाल से गिरफ्तार माओवादी कारू हुलास यादव 45 वर्षीय से एटीएस की टीम पूछताछ कर रही है। मुंबई एटीएस ने उसके गिरफ्तार होने की जानकारी Jharkhand सरकार को दे दी है। सूत्रों के अनुसार इनामी माओवादी कारू हुलास यादव के बारे में एटीएस को पालघर जिले में रहने की सूचना मिली थी। धनबाद में दो युवकों का शव मिलने से मचा हड़कंप। धनबाद शहर में रविवार को दो युवकों का शव मिलने से हड़कंप मच गया है। धनबाद के केंदुआडीह क्षेत्र अंतर्गत गोधर पावर हाउस के पीछे नाले में एक सत्रह वर्षीय युवक का शव मिला है। वहीं दूसरा शव कुसुंडा रेलवे स्टेशन के समीप पाया गया। इलाके में दो शव मिलने की सूचना से सनसनी फैल गई है। शव को देखने के लिए लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। नाले पर मिले शव की पहचान धनसार थाना क्षेत्र के सीआईएसएफ कैंप के पीछे रहने वाले विक्की चौहान के रूप में की गई। वहीं दूसरे शव की पहचान गोधर पंद्रह नंबर निवासी राजू गोप के रूप में की गई है।
सीबीएसई बोर्ड परीक्षा फरवरी में। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने अधिसूचना जारी कर कहा है कि अगर कोई छात्र प्राइवेट मोड में सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा देना चाहता है तो वह ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सीबीएसई के अनुसार 30 सितंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। ऐसे में इच्छुक छात्रों को चाहिए कि शीघ्र आवेदन भर दे। यह तिथि और विस्तारित होगी या नहीं, इस बारे में अभी कोई सूचना बोर्ड की ओर से नहीं दी गई है। मालूम हो कि हर साल बड़ी संख्या में ऐसे छात्र सीबीएसई बोर्ड परीक्षा में भाग लेते हैं जो किसी स्कूल में नियमित पढ़ाई नहीं करते हैं। गढ़वा में लाठीचार्ज करने वाली पुलिस पर बड़ी कार्रवाई, मेराल सीओ व थानेदार हटाए गए। गढ़वा जिला के मेराल प्रखंड में विगत 20 अगस्त को थाना का घेराव कर रहे ग्रामीणों पर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज करने के मामले में हेमंत सोरेन सरकार के स्तर से बड़ी कार्रवाई की गई। राज्य सरकार ने सीओ अंगारनाथ स्वर्णकार का तबादला कर दिया है। उन्हें मेराल अंचल कार्यालय से हटाकर भूमि सुधार विभाग रांची में स्थानांतरित कर दिया गया है। वहीं मेराल थाना प्रभारी लाल बिहारी प्रसाद को पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा ने लाइन हाजिर कर दिया है। रांका थाना में पदस्थापित एसआई नीतीश कुमार को मेराल थाना का नया प्रभारी बनाया गया है। चतरा में शराब तस्करी का नया तरीका, बंकर में छिपाकर रखी जाती है शराब। चतरा जिले के हंटरगंज प्रखंड के वशिष्ठ नगर थाना क्षेत्र के गणेशी डाहा गांव में भारी मात्रा में अवैध अंग्रेजी शराब बरामद हुआ है। इतना ही नहीं, शराब रखने के लिए बनाए गए दो बंकरों का भी उद्भेदन हुआ है। बंकरों में करीब 400 पेटी शराब रखी हुई थी। बंकर के साथ शराब की पेटी भी नष्ट कर दी गई है। छापेमारी में 300 पेटी शराब जब्त की गई। उत्पाद विभाग के अधिकारियों ने जिले में अब तक की यह सबसे बड़ी कार्रवाई मान रही है। एनआईटी जमशेदपुर में 80 लाख का पैकेज। एनआईटी में ऑन कैंपस हायरिंग पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ रहा है। एनआईटी जमशेदपुर के अलावा हमीरपुर, जालंधर, कालीकट, दुर्गापुर प्लेसमेंट के मामले में टॉप फाइव में बने हुए हैं। एनआईटी जमशेदपुर की बात करें तो पिछले साल की तुलना में उच्च औसत वेतन के अलावा बेहतर ऑफर आ रहे हैं, जो मजबूत प्लेसमेंट की ओर इशारा करते हैं। बता दें, एनआईटी प्लेसमेंट सेल के अधिकारियों के अनुसार इन एनआईटी कैंपस में सबसे अधिक मांग वाले प्रोफाइल में सॉफ्टवेयर और आईटी शामिल हैं। एसएससी सीजीएल में बीस हजार पदों पर भर्ती, जल्द करें आवेदन। एसएससी सीजीएल या कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा 2022 नोटिफिकेशन 17 सितंबर 2022 को जारी कर दी है। जो उम्मीदवार एसएससी सीजीएल 2022 परीक्षा के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती प्रक्रिया के तहत कुल लगभग बीस हजार पदों को भरा जाएगा। उम्मीदवार ध्यान दें कि ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 8 अक्टूबर की रात्रि 11 बजे तक है। वहीं रात 11 बजे के बाद कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा।
सेना भर्ती में दौड़ लगाने के दौरान युवक की तबीयत बिगड़ने से मौत। केबारून थाना क्षेत्र के देहोरा गांव में एक युवक की मौत से पूरा गांव मातम में है। बता दें, युवक ओम प्रकाश रामाशीष मेहता के इकलौता पुत्र था। बोकारो में सेना की बहाली में दौड़ लगाने वक्त उसके पेट में दर्द उठा। उनके परिजनों ने बताया है कि ओम प्रकाश सेना में बहाल होकर देश सेवा करने का जज्बा रखता था। इसी दौरान Jharkhand के बोकारो में सेना की बहाली की निकली हुई थी। इसमें दौड़ के लिए वह वहां गया था और दौड़ लगाने के क्रम में उसकी अचानक तबीयत बिगड़ गई। हालांकि प्राथमिक उपचार के बाद किसी तरह ओम प्रकाश घर तो आ गया, लेकिन परिजनों के द्वारा जब उसे इलाज के लिए हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था, इसी दौरान उसकी मौत रास्ते में ही हो गई। बच्चा चोर की अफवाह पर कोडरमा पुलिस ने निकाला फ्लैग मार्च। कोडरमा में जिला पुलिस की ओर से दुर्गा पूजा के मद्देनजर विशेष चौकसी बरते और सतर्कता को लेकर फ्लैग मार्च निकाला गया है। फ्लैग मार्च कोडरमा और तिलैया थाना क्षेत्र के अलग अलग इलाकों में निकाला गया। वहीं पुलिस ने बच्चा चोरों की अफवाह पर ध्यान नहीं देने की बात कही। दुर्गा पूजा के दौरान जिले में शांति व्यवस्था कायम रखने के मद्देनजर पुलिस की ओर से फ्लैग मार्च निकाला गया और लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की गई। एसडीपीओ अशोक कुमार की अगुवाई में कोडरमा और तिलैया थाना क्षेत्र के अलग अलग इलाकों में फ्लैग मार्च निकाला गया है, जिसमें बड़ी संख्या में पुलिस बल के जवान और अधिकारी शामिल हुए। बिच्छू के समान चलकर देवघर जा रहे शिव भक्त। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला के अंतिम दिन सावन पूर्णिमा के दिन 12 अगस्त 2022 को शुक्रवार सुबह सात बजकर सात मिनट पर सुल्तानगंज स्थित बाबा अजगैबीनाथ मंदिर गंगा घाट से एक बिच्छू डंक बम ने कांवड़ यात्रा प्रारंभ करने के लिए गंगा जल उठाया। वे बर्फानी बाबा महंत सत्यगिरी के शिष्य हैं। उत्तर प्रदेश के बलिया जिला अंतर्गत नाथनगर रसड़ा निवासी अशोक गिरी उर्फ मन्नू सोनी ने बताया है कि उन्हें यह कांवड़ यात्रा विश्व के कल्याण के लिए उठाया है। वे शिव भक्त हैं। भगवान शिव की आराधना में ही उनका जीवन व्यतीत हो रहा है। धन्यवाद।
यदि आप।
चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.